सोशल मीडिया और अखबार चीन में कोविड मामलों में बढ़ोतरी, अस्पताल के भरे होने आदि की खबरों से भरे पड़े हैं। इसे देखकर भारत के लोग भी चिंतित हैं कि इससे भारत में जनवरी 2023 में कोविड मामलों में वृद्धि होगी। हमने भी पहले इस बारे में वीडियो जारी किए थे। हालाँकि भारतीय मूल के लोग जो नौकरी के लिए चीन चले गए हैं या वहाँ शादी कर ली है, वे वीडियो मैसेज प्रसारित कर रहे हैं जो अब वायरल हो गए हैं। आपको कुछ ऐसे मैसेज के बारे में बताता हूँ। एक व्यक्ति ने कहा कि भारतीय सोशल मीडिया और समाचार पत्रों द्वारा चीन की स्थिति को बढ़ा चढ़ाकर दिखाया गया है। ये लोगों में कोविड को लेकर दहशत पैदा करने के लिए है। ये सच नहीं है। उन्होंने कहा, मैं अभी चीन में हूँ और यहाँ कोविड का कोई डर नहीं। उन्होंने आसपास के लोगों को दिखाते हुए कहा, आसपास के लोगों को देखिए, हाँ कोविड के मामले हैं। एक बार जब कोई व्यक्ति संक्रमित हो जाता है तो वह छः सात दिन में दवा से ठीक हो जाता है। अस्पतालों के भरे होने, दवाओं की कमी आदि की खबरें सच नहीं है। भारतीय मीडिया ने इस मुद्दे को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया है। ज़रा सोचिए कि चीन सिर्फ एक हफ्ते से दस दिन के समय में एक अस्पताल बना सकता है। आप सभी ये जानते हैं। तो आपको लगता है कि वह दहशत की स्थिति में हो सकता है? ये सब एक अतिशयोक्ति है। अगर अस्पताल भरे हुए हैं तो वे जल्दी से नए अस्पताल बना सकते हैं। ये सब गलतफहमी पैदा करने के लिए है, डरे नहीं। एक अन्य वीडियो में एक अन्य शख्स मास्क लगाकर घूम रहा था। वह भी चीन में रहने वाला भारतीय मूल का है। इधर उधर दिखाते हुए वीडियो में देख रहा है शख्स ने कहा, चारों ओर देखिए, बाइक खड़ी है, लोग काम कर रहे हैं, फूड डिलीवरी एजेंट जा रहे हैं, सब कुछ ठीक है, कोई परेशानी नहीं है। चीन में जनजीवन सामान्य रूप से चल रहा है, इसमें चौंकने वाली कोई बात नहीं है। अस्पताल उपलब्ध है, घबराने की कोई बात नहीं। अजीब। इस वीडियो में तीन लोग हैं जिन्होंने कहा, हम भारतीय हैं लेकिन महीनों से चीन में रह रहे हैं। यहाँ बड़ी संख्या में दक्षिण भारतीय छात्र रहते हैं।
हाँ, कोविड के मामले हैं, लेकिन सब कुछ नियंत्रण में है। भारतीय अखबारों को चीन में कोविड की स्थिति को बढ़ा चढ़ाकर पेश करना बंद कर देना चाहिए। उन्होंने लोगों से इस वीडियो को आगे शेयर करने के लिए कहा। आश्चर्यजनक। हालाँकि सोशल मीडिया पर इसके वीडियो प्रूफ है। चीन में एक महिला कोविड मरीज एक अस्पताल के बाहर बैठी थी और सांस लेने के लिए हाँफ रही थी। अस्पताल ने उसे अंदर लेने से इनकार कर दिया। वह गिर पड़ी और उसकी मौत हो गई। यह एक सबूत है जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। कुछ भी स्पष्ट नहीं है। एक अन्य वीडियो में एक अस्पताल के बाहर का दृश्य दिखाया गया है, जहाँ गिरे हुए लोगों को घसीटा जा रहा है। संदेशों में कहा गया कि स्थिति सामान्य है, लेकिन ये वीडियो कुछ और ही तस्वीर दिखाते हैं। भारत में भी कोविड के मामले बढ़ रहे हैं। 27 दिसंबर 2022 को भारत ने एक सौ सत्तावन नए कोविड के मामले दर्ज किए, जबकि अगले दिन यानी 28 दिसंबर 2022 को भारत ने 24 घंटे में 188 मामले दर्ज किए। पिछले दिन से इसमें बढ़ोतरी हुई है। हे भगवान। 28 दिसंबर 2022 को दुबई से आने वाले दो यात्री चेन्नई हवाई अड्डे पर कोविड संक्रमित पाए गए। 23 से 26 दिसंबर 2022 के बीच हवाई अड्डों पर भारतीय और विदेशी यात्रियों की रैंडम टेस्टिंग के दौरान उनतालीस यात्रियों को कोविड पॉजिटिव पाया गया। चौंका देने वाला, अब मामले बढ़ रहे हैं। पहले की कोविड लहरों का विश्लेषण करने वाले केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने अब यह कहा है कि जनवरी 2023 में भारत को कोविड लहर का सामना करना पड़ सकता है। बताया गया है कि अगले 40 दिन अहम होंगे। लोगों को बेहद सावधान रहने की ज़रूरत है, क्योंकि इससे कोविड लहर से बचने में मदद मिलेगी। अगले 40 दिनों में लोगों की लापरवाही से कोविड मामलों में उछाल आ सकता है। उन्होंने कहा कि लोगों को सिर्फ सैनिटाइज करने, मास्क पहनने और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने की ज़रूरत है। केंद्र सरकार ने राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को अस्पताल, ऑक्सीजन, दवाओं आदि में तैयार रहने के लिए पत्र लिखा है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि डॉक्टर कोविड लहर से अभिभूत ना हो, अस्पतालों ने मॉक ड्रिल करना शुरू कर दिया है। इससे यह सुनिश्चित होगा कि स्टाफ मरीजों की मदद के लिए तैयार है और हर कोई अपने कर्तव्य के प्रति जागरूक है।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया भी दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल गए थे और अस्पताल में मॉक ड्रिल का अवलोकन किया। साथ ही कहा जा रहा है, अगर कोई कोविड लहर आती भी है तो वह नियंत्रित करने योग्य होगी, चिंता की कोई बात नहीं है। ज़रूरी है मास्क पहनना, सैनिटाइज करना और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना।